नमस्कार भाईयो तो स्वागत है आपका आपके ही चेनल में और आज हम बात करने वाले हैं दिल्ली वस रजस्तान के वीच में जो IPL का नवा मुकाबला खेला जाना वाला है उसके बारे में और भाईयो इस मेच में क्या होने वाला है कौन से पिलियर्स इंफोर्टेंट रहन वाले हैं किसको लेना है किसको ड्रोप करना है केसे आपको आजके मेच में टीम बनाना है क्या रहेगी पिछी रिपोर्ट सब कुछ एटू जीडो के आपको इस वीडियो में पता चलने वाला है or भाईो किस वीडियो पर यसा लगा था कि आज prediction गलत हो जाएगा लेकिन नहीं पहले बेटिंग करने वाली टीम का बोला था और पहले बेटिंग करने वाली टीम जीती और भाईयो अभीशिक शर्मा बोला था मैंने कि SRH की तरह से left handers run बनाएंगे और first के लिग्राम पर लिंक है वीडियो के description और comment box में टीम देखना बोलोगे हाई भाई मज़ा आगे बाकी भाईयो आई पिल के अभी 8 मेच हो गए है और 8 मेच में एक मेच में आपके भाईयो ने ग्रेंडिक विन करी केक्यार का जो मेच हुआ था SRH के साथ उस मेच में आपके भ बताया और बाकी कल बोला था फर्स्ट बेटिंग वाली टीम लेकिन ये भी बोला था कि एम आई की जीतने के चांसेस रहेंगे ज्यादा लेकिन ये बोला था कि फर्स्ट बेटिंग और हिंडिक लास इनकी वज़े से टीम हार सकती है और ट्रेविस हेड आ गया तो फिर मैं ये टीम भी अपनी एसरिच की फिर में बनाई थी लेकिन के बहुत बहुत रण बने यार कर दस बनेवाज टिंग ने गुज गया थीग है जो भी है वागी मेरी टीमें देखो में लाया था वही दर दस बनेवाज पर ठीक है कल तो यार मतलब ब्रेविस आज जीतना है ग्रेंड लिक्स ठीक है बागी भाईव आपका आई दिनों ही ग्रेंड लिक्स जीतता रेता है और fantasy की दुनिया में सबसे वादा grand league अकर किसी ने जीती है तो आपका भाई है और आज का जो match है इस match में grand league जीतने के पूरे पूरे chances रहने वाले हैं क्यों रहने वाले हैं आपको आगे समझ में आएगा चलो पेले तो मैं आपको बता देता हूं आज के match की pitch report फिर उसके आप में बात करेंगे इन प्लेंग लेन दोनों टीमों की प्लेंग लेन में से लेना किस किस को किस condition में ठीक है अभी मैं आपको बता देता हूं सबसे बिले pitch report है तो भाई हो जेपूर में मेच खेला जाएगा राजिस्तान का home ground है और राजिस्तान के आज जीतने के थोड़ पर मिलती है ज्यादा विगेट यहां पर spinner चटकाते है लेकिन भाई यो आई पिल में होता क्या है न कि रोलर इत्ता चला देते हैं कि भाई spinner की लपक के कुटाई होती है विगेट ज्यादा फास्ट बोलर सी लेके जाते हैं तो बता दूँगा मैं आपको कौन से spinner लेना है क तो यह तीन spinner तो important रहेंगे ही रहेंगे बाकी फास्ट बोलर कोन से important रहेंगे वो मैं आपको आगे बताऊंगा बाकी बल्ले बाच बल्ले बाच किते लेने देखो बाई बेटिंग friendly विकेट है कल जैसा यहां पर भी हो सकता है ठीक है 200 बना के सामने वाली टीम भी 190 कर सकती ह होना के सामने वाले टीम में डाई सो कर सकती है तो बेटिंग friendly विकेट है लाश्ट बेच जो हुआ था एलेस जी वास आरार का यहीं पर हुआ था हाई स्कोरिंग मेच हुआ था तो वो मेच भी राजिस्तान ने जीता था आपके भाई ने बोला था राजिस्तान का आज भी आपकी में बोल रहा हूँ कि राजिस्तान के जीतने के ज्यादा चाहसे सबगे ठीक है ठीक है बागी टीम के से बनाना है वो भी मैं बताऊँ आपको बाकी एक चीज वर बताना है कि भाईओ यहा पर जो टीम पहले वेटिंग करती ज्यादा मेच वहीं विन करती है ठीक है क मैं आपको जो गीब ओवे हैं जो मेने आपको शुरू में बोला था भाई home कर दिखा देता हूं मिलेगा केसे ऑन समझा देता हूं फिर उसके बाद मैं आज के मेंच के टिंक बना के बता देता हूं तो भाई open कर लेता हूं आपका give away ओपन हो गया भाई हो आपका give up है और 15,000 रुपे का give up है आपको मेरी तरफ से फिरी मिलने वाला है लेकिन आपको करना कुछ नहीं है छोटा सा काम करना है आपको लीग 11 डाउनलोड करना है लिंक है वीडियो के description और comment box में ठीक है वहाँ से आप लीग 11 डाउनलोड कर लो डाउनलोड करने पर भी आपको मिलने वाला है 100 रुपे मेरी तरफ से ठीक है तो 100 रुपे आपको डाउनलोड करने पर मिल जाएगा प्लस 15,000 रुपे का give up है मिल जाएगा आपको और यहाप आइफोन का भी give up है करवा रहा है आपका भाई तो आइफोन भी आपको जीतने का म कुछ मिलने वाला है आपको लीगले उन पर आपके भाई की तरब से बागी जो भी मेच होता है IPL हो या फिर XYZ कोई साभी मेच हो सभी मेच हो की अपने टेलीग्राम चेनल पर लीगले उनकी टीम देता हूँ तो डाउनलोड कर ले न भाई यो लीगले उन वीडियो के डिस्क्रेप्शन और कमेंट वोक्स में लिंक है लीगले उनकी ठीक है भाई यो बाकी ये तो समझ में आगे आपको की लीगले उन डाउनलोड करने पर 15,000 का गीवब है आइफोन मिल रहा है थाईलेंड जाने की ट् जो क온्टेस दूसरी साइट पे 13850 का होता है यहां पे 3660 का मिलता है भाई अब सब्सक्राइब के जो कन्टेस चार नाम्पर का 2999 का होता है heck 27 distint का मिलता है भाई यहां यहां पर इंट्रिफीस बहुत कम है जो सारे आपको यहां पर एंटरिवी बहुत कम मिलने वाली है मतलब कम पेसों में ज्यादा विनिंग ठीक है बाइयो बाकी यहां पर वाईयो कॉंपेटिशन बहुत कम है और स्मोल लिक्स में यही पर खेलता हूं इसके अलावा कहीं नहीं खेलता हूं इन्वेस्मेंट मेरा जो भी र मैंने आपको सब कुस समझाया डाउनलोड जरूर कर लेना लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में अब बात करेंगे सीधे आज के मेंच की टीम के उपर चल आ गया हूं सबसे बेले तो मैं आपको दिखा देता हूं आज के मेंच की प्लेंग लेन तो जो लास्ट मेंच में हुआ था वो ही होगा नांद्रे बर्गर आज सबसेट्यूट में आ जागा सेकेंड बोलिंग में इंपेक्ट प्लियर ठीक है अगर राजिस्तान पेले बोलिंग कर रहा है तो नांद्रे बर्गर आ जाएगा प्लेंग 11 में और सबसेट्यूट में कौ substitute player में आपको बता देता हूँ last match में पोरेल आया था लेकिन इस match में पोरेल के आने के थोड़े chances कम रहेंगे डी सी अगर पहले वेटिंग करता है तो यहां से bowling section में आपको मुकेश कुमार तो आप प्लेंग लिएन में आ जाएगा क्योंकि यहां से इशान शर्मा इंजड होगे था last match में ठीक है तो यहां से आपको यहां से भाई आपको दिख रहा होगा आर सलाम आर सलाम आपको आज का match substitute के रूप में impact player के रूप में खेलता हूँ आपको स्प्सेट्यूट को में ने खिलाया लेकिन इस में जरू करवा लेंगे opening तो substitute player का बागी आपको समझाई दिया बागी इशान चर्मा last match में injured हो गया था तो इशान चर्मा की जगा पर यहां से मुकेश कुमार सीधा आ जाएगा बागी ओंडिक नोर्खिया और रिचार्ट सन भाई ओ दोनों injured है मुश्किले की खेले हा लेकिन अभी नोर्खिया की news आ रहे थी कि वो खेल सकता है अगर खेलेगा तो भाई ओ इंपोर्टेंट player रहेगा ठीक है खासकर first bowling में ठीक है भाई ओ प्लेंग लिए उन समझा दी अब आपको बता देता हूँ इस match में किस किस को क्यों लेने वालो हूँ तो सबसे पहले बात करते हैं wicket keeper section में पहले बात कर लेते हैं तो बाई ओ बटलर आपको खेलता हुआ दिखाई देगा ओपनिंग करता हुआ दिखाई देगा संजो सेमसंग आपको वन डाउन बेटिंग करता हुआ दिखाई देगा प्लस विकेट कीपरिंग करता हुआ दिखाई देगा प्रिशप पंद आपको टू डाउन खेलता हुआ दिखाई देगा शाई होप आपको वन डाउन खेलता हुआ दिखाई देगा लेकिन विकेट कीप रिंग नहीं करता हूँ दिखाई देगा डी जुरेल भी भाईयो मिडी लोडर में खिलने वाला है छटे से साथवे पे और विकेट कीप रिंग नहीं खरेगा लेकिन लास्ट मेच में तीन केच ले गया था बिना विकेट कीप रिंग के ये पोरेल लास्ट मिच में सबसेटियूट आ गया था क्योंकि इनके बल्लेवाज ही पूरे खतम हो गया थे विसे मुकेश कुमार आने वाला था सेकेंड बोलिंग में पर क्या हुआ कि इनके बल्लेवाज निपट गया थे तो पोरेल आ गया था और पोरेल ने बहुत करें उस कंडिशन में ओ डिसी पेले बोलिंग करें उस कंडिशन में ठीक है इस बार उल्टा होगा चलो बात कर लेता है भाई हो विकेट कीपर सेक्षन में कून कितना इंपोर्टेंट है और मैं किस किस को क्यों लेने वाला हूँ देखो भाई हो यहां से दो विकेट कीपर हमेशा मतलब रन बनाते हैं और संज्ञू सेमसंग का तो होँम ग्राउन देंग फ्रेडिग तो अच्छा रहेगा इस मेच में दो विकेट कीपर अब ज़रूर लेना बाकि जोस बडलर की क्या ही तारिप कर हुए है जोस बडलर मिने बड़ा ही जबरदस्ट वल्ले वाज है ओपनिंग करता हूँ आपको दिखा ही देगा तकड़ा वल्ले बाजर जोस बडलर को भी में लेने वालों वो तो अच्छा वागी T20 हो ओडिया वर्ल्ड कप नहीं खेली वेस्ट एंडिश तो हो सकता है कि ओस्टेली और वेस्ट एंडिश फाइनल खेल रहे होती हाँ भाई वेस्ट एंडिश के प्लियर इंडिया में रन हमेशा बनाते हैं तो शाई होप पे भी थोड़ा ध्यान नीचे हैं बहुत नीचे वल्लेवाजी करेगा तो देख लेना मैं तो बोलूँगा वाई टूरूप करोगे तो थोड़ा ज्यादा साही रहेगा एप और रिस्की पिलियर है भाईयो क्योंकि वेटिंग बहुत नीचे करेगा बागी वाईयो यहां से तीन ये जो विकेट क पर यह मैं बहुत अच्छे रहने वाले आज के मेश में दो तो आपको विकेट की विक तरफ से कप्तानी भी करते हुए दिखाई 26 Surprise बैटिंग सक्षण में डेविट बोर्नर यसश्षवी जसवाल दोनों ही अपनी अपनी टीम से ऑपनिंग करते हुए आपको दिखाई बल्लेवाज और जशच्वी जेस्वाल तो यार भाईयो ऐसा उबर के आ गया है कि मतलब एक साल से फ्लोप भी नहीं हुआ है फ्लोप भी नहीं हो रहा है यार भाईयो तो जेस्वाल प्लस देविट बोर्नर भी बहुत ही मुश्किल से फ्लोप होता है तो ये दोनों 56 परसेंट है, 94 परशेंट है मतलब कोई नी छोड़ रहा है सब अपनी टीम में लेकर चल रहा है तो इस मोल लिख में तो बिलकुल लेना ही है ग्रेंड लिग में भी बिलकुल लेकर चलो क्नों पर इन दोनों में से एक पर रिस्क भी ले सकते हो किस कंडिशन में जब बोल इस सेक्शन में, ठीक है, तो यहां से मैंने लिए हैं, दो वल्लेभाज बेटिंग सेक्शन से, विकट कीपर में लिए हैं, तीन विकट कीपर, बागी शिम्रं एटमायर चाओ तो ट्राई कर सकते हो, फर्स्ट बेटिंग में, पर फॉर्म सही नहीं है, एटमायर का भी, हो सकत हेटमायर की जगा पे इस मेच में आपको रोमेन पोविल खिलता हूँ दिखाई दे और प्रत्वीशो भाईयो इस मेच में आपको हो सकता है कि अगर डीसी पेले बोलिंग करती है तो सबसेट्यूट के रूप में पेले वेटिंग करता हूँ दिखाई दे तो ध्यान रखना प्रत्विशों के उपपर सब्सेटियोट के रूप में आ सकता है इंपेक्ट पिलियर कब बाद में मेटिंग पर ठीक है और रिकी भूई ये भाई गरेंड लिक की पिके ठीक है रिकी भूई और टी इस्टस इसका IPL में साही रहता नहीं भाई यो ऐसे टी टॉन टी में बहुत अच्छा केलता है साउथ अपरिका में IPL में इसका साही नहीं रहता है और देख ले ना गिरेंड लिक में ऐसे पिलियर चल जाते हैं चे परसेंट, तीन परसेंट दोनों गा सेलेक्शन की ठीक है? बागी भाई हो बैटिंग सेक्षन में जादा कुछ खास हैं नहीं विकेट कीपर में थे उन में से हे मैंने तीन लियर और बैटिंग सेक्षन में दो तो लही हिनी है आप चलते हैं all rounder section में all rounder section में आगे हैं वह यो बात करेंगे all rounders कौन कौन से खिलने वाले उसके उपर पेले फिर उसके बाद में बात करेंगे किसको ज़ते हो पहले है विचल मार्च आपको खिलता हो दिखाई देने वाला है ठीक है, अक्षर पटे ले, लेप टार्म स्पिनर, हमेशा विकेट निकालता है, हमेशा रन बनाता है, तगड़ा ओल डाउंडर, प्रभी अश्विन भी आपको खिलता हूँ दिखाई देने वाला है, और यहां से एस कुमार, एस कुमार ने लाश्ट मेच में कुछ किया नही है, ठीक है, तो बात कर लेते हैं भाईयों कि लेना किस-किस को है, क्यों लेना है, उसके उपपर, तो भाईयों सबसे बिले लेने वालों यहां से ओलराउंडर सेक्शन में, मिचल मार्श को, दोनों ही कंडिशन में इंपोर्टेंट रहेगा, कोई भी टिम बोलिंग करें, लेकिन अगर आप captain voice captain बनाने की सोच रहे हो तो भाईयो अगर first bowling DC की है तो आप बिल्गुल captain voice captain बना सकते हो बोलोगे क्यों तो कि भाईयो ये wicket ले जाता है first bowling में ठीक है और second inning में फिर run भी मार सकता है कुछ तो ध्यान रखना बाकी first betting है अगर DC की तो भाईयो run जरूर मार के देगा क्योंकि ज्यादा moment मिलेगा नहीं first betting में और first betting के जीतने के ज्यादा चांसे से तो first betting में run मार के देगा वले wicket ना शटका है तो दोनों department से अच्छा कर सकता है अगर पेले bowling कर रही है तो ज्यादा wicket निकाल के देगा अगर पेले वेटिंग कर रही है DC तो आपको ज्यादा run बना के देगा मतलब दोनों department से आपको काम करके दे ही देगा 90% selection है छोड़ना रिस्की हो सकता है लेके चलो अच्छा reward मिल सकता है ठीक हो भाईयो आज प्यास बहुत लग रही है क्या गरूँ चलो अब बात करते हैं भाईयो आगे तो भाईयो एक ओल राउंडर रोड लेने वाला हूँ दोनों condition में उसका नाम है अक्षर पडिल सन जोज बटलर रवी चंदरन अश्विन रियान पराग दुरू जुरेल मतलब राइट हेंडर्स के नाम बता रहा था मैं आपको इतने सारे सब राइट हेंडर्स है और अक्षर पडिल लेफट आर्म स्पिनर है हमेशा राइट हेंडर्स के विकेट निकालता है और आईप टार्म स्पिनर है प्लस ओल राउंडर जबरदास्त है लंबा खिलाड़ी है लंबे लंबे छटके मारता है सी वी सी बनाने के लिए भी बेस्ट ओप्शन है ठीक है बागी रभी चंदरन अश्विन भाई अश्विन आज सेलेक्शन कमें अश्विन का लेकिन बाईव ज्या पंथ है और विकेट कीपर आप देखोगे पोरेल पोरेल भी शायद लेप्टी है देखता हूँ एक बर हाँ लेप्टी है ये भी अगर पोरेल प्लेंग 11 में है तो वो भी एक लेप्टी हो जाएगा तो भाईव अश्विन के आज खाते में ज्यादा विकेट आ सकते है तो थोड़ा ध्यान रखना इस पी नेरो पे अश्विन और अक्षर पे तो थोड़ा ज्यादा ही नजरे बना के रखना ठीक है भाईव तो अश्विन को भी में लेने वाला हूँ पेटिंग से थोड़ी का मोमित रखना लेकिन आप बोलिंग पूरे चार ओवर डालता है और सा रहे रियान पराग की तो भाई यह चोते नंबर में बल्ले बाजी कर रहा है और यार पिछ पे बल्ले बाजो का राज चल रहा है आई पील में बल्ले बाजो का राज चल रहा है तो रिशप क्या बोलते हैं रियान पराग इस साल कंसिस्टेंट हरमेश मेरन बना सकता है तो देख ले न रियान पराग को पेले बेटिंग करते हुए बाद में बेटिंग करते हुए दोनों कंडिशन में आपके काम आ सकता रियान पराग सेलेक्शन भी 95% है पर मुझे थोड़ा सा लग रहा है कि अक्षर पटेल आउट कर देगा इसलिए अभी के लिए मैं पिक नहीं कर रहा हूँ ठीक है बॉलिंग सेक्शन में आगया हूँ बाईयों बॉलिंग सेक्शन में बात कर लेते हैं कौन-कौन से कुलियर्स खेलने वाले हैं तो चेहल खिलता हो दिखाई देगा बोल्ड भी आपको खिलता हो दिखाई देगा कुल्दी प्यादों भी खिलता हो दिखाई देगा आवेश्खान भी खिलता हो दिखाई देगा इंडिक नोट जे का भी कनफर्म नहीं खिलना नहीं खिलना और जे रिचार्ट सन भी इंजेड है पता नहीं क्या करा है रिशाप पंच बेठा हुआ था वहाँ पे निलामी के दिन और केसी टीम बना ली भाई आपने बोलर लिये ही नहीं मुगेश कुमार आज आपको पिलिंग लियुन में दिखाई दे सकता है नहीं तो सबसेट्यूट के रुप में इंपेक्ट पिलियर के रुप में खिलता हुआ दिखाई दे सकता है क्यों क्योंकि इशान शर्मा नहीं है और लास्ट मेच मेच में पोरे ला गया था नहीं तो म इंपेक्ट क्या बोलते हैं राजिस्तान बेटिंग करती है ना तो CBC बनाने लाइक रहेगा बरगर क्योंकि इंपेक्ट पिलियर के रूप में खेलेगा नवग्दिप सेनी सेनी का खेलना इसमेश में तोड़ा सा है मुश्किल अगर खेलता है तो फर्स्ट बोलिंग में सब्सेट्यूट के रूप में या फिर हो सकता है पी दूबे खेले सब्सेट्यूट के रूप में ठीक है तो बोलर्स का मैंने बता दिया आपको कौन-कौन खेलेगा बात करेंगे कि भाईयो लेना किस-किस को है तो देखो भाईयो फेले में समझा देता हूं आपको बोलिं सेक्षन के जो फिलियर होते हैं वो डिसाइड करता है कौन से टीम टोस जीती है ठीक है मान के चलो राजिस्तान टोस जीत के वेटिंग कर रही है तो यहां से आप बोल्ट को और नांद्रे बर्गर को यह दो फास्ट बुरलर ले लो ठीक है बाकी बचेगा जो एक पिलियर चाओ तो चहल को ले लो चाओ तो कुलदीप को ले लो चाओ तो खले ले मत को ले लो ठीक है अब इन दोलों को मैंने क्यों बोला अगर राजिस्तान पे ले वेटिंग कर रही है तो क्योंकि यह आपको पावर प्ले में गिनबाज ही करते हुए दिखाई देंगे और बोल्ट के सेकेंड बोलिंग में रिकॉर्ड बहुत अच्छे है ना कि फर्स्ट बोलिंग में तो सेकेंड बोलिंग में बोल्ट हमेशा विकेट निकालता है ठीक उसी तरह नांद्रे बर्गर भी लेप्ताम फास्ट गिनबाज विकेट टेकर और सेकेंड बोलिंग में ही हमेशा ज्यादा विकेट निकालता है तो बर्गर पे भी ध्यान रखना अगर राजिस्तान पेल ये दोनों important हो जाएंगे राजिस्तान पेले bowling कर रही है तो आविश खान और संदीफ शर्मा collection देखो दद्दस वर सेंटे first bowling है राजिस्तान की आ गई तो भाई मज़ा आ जाएगा समझ रहो ये दोनों आपको दे तोर्स में गिनवाजी करते हुए दिखाई देंगे ध्यान रखना तो first bowling की important pick ठीके बाकी pitch पे spinners को help है चहल और कुल्दीप आपको wicket कही ना कही से निकाल के देही देंगे ठीके और खासकर चहल चहल IPL में हमेशा wicket निकालता है तो चहल पे नजरे बना के रखना कुल्दीप भी हमेशा wicket निकालता है कुल्दीप भी नजरे बना के रखना बल्लेबाज कम करके विकेट कीपर कम करके आप इन दोनों को भी साथ में ले सकते हूँ बाकी बात रही और किसकी देखो चहल का बता दिया बोल्ट का बता दिया कुल्दीप का बता दिया आविश्खान का बता दिया इशान शर्मा खेले गानी संदीफ शर्मा का बता दिया मुकेश कुमार मुकेश कुमार को आप सेकेंड बोलिंग में ले सकते हूँ DC अगर पेले बेटिंग कर रही है न तो मुकेश कुमार को आप जरूर ले सकते हैं यह भी power play का gain बाजे नांध्रे बर्गर का समझा दिया खली लेमत दोनों condition में ले सकते हो शुरू में 2 over आखरी में 2 over यह शुरू में 2 डालता है आखरी में 2 डालता है ठीक है? तो दोनों condition में important रहता है, date over में bowling करता है power play में भी bowling करता है खली लेमत को दोनों condition में ले सकते हो भाईयो first bowling में ज़्यादा जबरदर्स रहता है last match में second bowling में दो ली गया था तो सारे बोलर का मैं आपको बता दिया बात कर लेते हैं कि अभी मैं किस किस को ले रहा हूँ तो भाईयो अब विम में मान कि चल रहा हूँ राजस्थान पे ले बेटिंग कर रही है तो मैं या से बोल्ट नांद्रे बर्गर और चहल इन तीनों को ले रहा हूँ मेरे रहे हिसाब से राजस्थान मेच विन करने वाली है भाईयो तो राजिस्तान अगर पेले बेटिंग करती है तो मेरी ये टीम रहेगी बात रही सी वी सी की तो राजिस्तान अगर बेटिंग करेगी तो भाईयो मिचल मार्श केप्टेन सीगली बढ़िया हो जाएगा क्योंकि फर्स्ट पोलिंग में विगट ले जाएगा प्लस सेगेंड बेटिंग में ओपनिंग पे भी तो आएगा नई सेगेंड बेटिंग में वन डाउन भी आ सकता है क्योंकि प्रत्वी शो और देविड वर्नर ओपनिंग कर सकते हैं तो हो सकता है शुरू में बोल्ड विगट ले तो मिचल मार्श बज गया ठीक है तो वन डाउन आएगा तो जादा अच्छा रहेगा तो अभी के लिए केप्टन में कर रहा हो मिचल मार्श को वोईस केप्टन आप चाहो तो अक्षर पटेल को कर सकते हो चाहो तो संजू सेमसन को कर सकते हो विगट केवरिंग भी करेगा प्लस वन डाउन बेटिंग करेगा होम ग्राउंड है एडवांटेज मिल सकता है वागी वोईस केप्टन चाहो तो बोल्ट को भी कर सकते हो ऐसे और अगर सेफ खेलते हो इस मूल लिक खेलते हो तो जेस वाल को कर लो जेस वाल कंसिस्टेंट हरमेच में रन बनाता है आई प टीम रहेगी तो राजिस्तान बोलिंग करेगी तो सिदे सिदे में क्या करूँगा बोलिट को हटा के आविश्खान और बर्गर को हटा के यहां से संदीफ शर्मा ये काम में कर लूँगा ठीक है और फिर मैं सी बीसी चेंज करूँगा सी बीसी में क्या करूँगा बता दे कर दूँगा जेस Emperor को कर दूँगा और चाहोक तो केपटन Immerse कर सकते हो Mississippi मास को संजय संसन को इन दोनों को कर दूँगा संज्जू सेमसन विकट की फ़्रिंग चाहल गए गए बलेवाज को इतिक है चाहोक तो इसी टीम में मिछल मास को भी कर सकते हूँ फेले बेटिंग करते हुए रन भी तो बना के देदेगा ठीक है तो चाहो तो आप सजे सेंस nei के साथ में मिचल मर्श को भी बर्लें को कर सकते हो और प्लस क्या है कि देख अपनने बोट को बर्गर को ट्रौफ किया है तो मिचल मार्श केप्टेन की अच्छा है न अगर Dios और बरगर विकेट नहीं लेंगे तो अपनी टीम तो वेसी खराब हो जाएगी नहीं लेंगे तो ही तो यह टीम चलेगी ना भायो यो क्योंकि मार्श तो ओपनिंग पे रहगा बोल्ट और बरगर के चार ओवर निकल गए मतलब वोर्नर और मार्श के अच्छे काज से पोइं करती है तो कैसे टीम बनाना है डी सी अगर बोलिंग करती है तो कैसे टीम बनाना है देखो डी सी के फेवर में जा रहे हो तो यहां से कुलदीप मुकेश कुमार खलीले मद और यहां से अक्षर वटेल मेचल मार्श देविड वोरनर और यहां से दिशपपन्त यह साथ पिलिय बेटिंग करेगी ठीक है DC बेटिंग कर रही है मतलब यहां से अपने को आवेश खान या फिर संदीप शर्मा इन दोनों में से किसी एक को लेना है अभी के लिए संदीप शर्मा को ले लेता हूँ चाओ तो चेहल को भी ले सकते तीन बोलर भी ले सकते हैं भी कर सकते हो यहां से आवेश खान संदीप शर्मा यह तो देतोवर के लिए हो गए और चेहल भी भाई लास्ट कुछ में जो से चेहल देतोवर्स में बोलिक कर रहा है तो चेहल भी विकेट ले सकता है ठीक है बचा बस एक पिलियर तो चाहो तो एक पिलियर यहां से अच्विन को भी ले सकते हो पूरे बोलर ले लो ठीक है डीसी जीतेगी तो यह टीम आप बना सकते हो डीसी पहले बेटिंग करते हो उस कंडिशन में यह टीम आप की काम करेगी बात रही सी वीसी की तो डीसी अगर जीतेगी तो सबसे अच्छा विकिट टेकर गिनवाज अक्षर पटिल वो इस केप्टन चाहो तो मिचल मार्श को कर दो पर गिरेड लिंग में क्या है थोड़े रिस्की पिलियर बनाना सी वीसी सही रहता है तो चाहो तो अपना वीसी खलेल इमत को या फिर मुकेश कुमार को कर सकते हो खलील का शुरू में दो आकरी में दो है तो ज्यादा वीसी बनने के चांसे तो ये टीम भी आप बना सकते हो डीसी के फिवर में जा रहे हो तो अगर डीसी पेले बेटिंग कर रही है तो ये भी टीम आप बना सकते हो ठीक है क्योंकि पेले बेटिंग करने वाली टीम यहाँ पर जीट सकती है और देखो बाई ज्यादा गिनबाज आपको नहीं लेना है तो देखो अश्विन और चहिल को हटा के आप क्या कर सकते हो यहाँ से संज्यू सेंसन और यश्यश्विश जेस्वाल को भी ले सकते हो ये काम भी आप कर सकते हो ठीक है और फिर आपको वी सी भी चेंज करना चाहो तो वी सी भी अपना मिचल मार्श रख सकते है ठीक है तो ये टीम आपकी कप काम करेगी कि जब D-C पे ले बेटिंग करें, ओ सरी, बेटिंग करें, ठीके, मान के चलो DC अगर बोलिंग कर रही है, तो आप क्या करना मुकेश कुमार को हटाना, ठीके, खालील और कुल्दीप को तो रहने देना, मुकेश को हटा देना ठीके और यहां से संदीपूर आविश को हटा के बोल्ट और नांजरे बर्गर को उठा लेना ठीके बचेगा बस एक पिलियर तो एक पिलियर यहां से बटलर को ले सकते हो यह काम आप कर सकते हो फिर आपके साथ में मैं बता दू CBC भी ये दोनों चल जाएंगे होगा क्या देखो पावर पिले के अपने पास में सेकेंड इनिंग के तो गिन बाज होगा नांदरे बेरगर और ट्रेंड बोल्ट सेकेंड बोलिंग में विकेट ले सकते हैं प्लस फर्स्ट बोलिंग के अपने पास में खली लेमद और मिचल मार्श ये दोनों देखो वर्स के लिए हो गए कुल्दी प्यादाओ भी आखरी में बोलिंग कर लेता है ठीके बाकी रिशब पंद और देविड बोलनर ही तो कंसिस्टेंट डेबलास रिशब पंद विकेट की फिरिंग भी कर रहा है यशशवी जेस्वाल कंसिस्टेंट बल्लेवाज हमेशर रन बनाई देता है और अगर आपको रिस्क लेना इस टीम में तो आप क्या कर सकते हो संजू सेमसन और बटलर को हटा के यहाँ से अश्विन और अपना चहल दो इस्पिनर बढ़ा सकते हो तो यह टीम भी आप बना सकते हो डीसी कि अगर बोलिंग है पेले तो ठीक है तो भाईयो सब कुछ तो आपको समझ में आई गया होगा लेकिन मैंने आपसे आज एक बात नहीं बूली गोशन नहीं पूछा आपसे यार मैं भूली गया जल्दी जल्दी में तो भाईयो कुछन तो नहीं पूछा लेकिन हाँ विडियो लाइक ठोक दे न लाइक करने से आप ग्रेंड लिक जीतोगे बोलो के भाई के से तो भाई चलो एसे बता देता हूँ के से देखो भाईयो आपने वीडियो ध्यान से देख ली और जिसकी आपने वीडियो देखी न वो आए दिनो ग्रेंड लिक जीता जीता आता रहता है ठीक है तो आपने वीडियो ध्यान से देख ली अब आपकी बस रेंग देखो आप और अगर आपने वीडियो लाइक ठोकी है तो बस rank देखो और अगर मान के चलो आपकी rank के 1000 और अगर आपने वीडियो को like ठोका है तो भाईयो मैं आपको guarantee देता हूँ आप 1000 से first पर आ जाओगी बोलोग एसा कैसे हो सकता है तो वो एसे हो सकता है कि वाईयो उपर वाला देख रहा है ठीक है उपर वाला देखता है जिस मन में थोड़ी सी खोट है और वीडियो को like नहीं किया है तो भाई फर्स ट्रेंग से नीचे भी हो जाओगी ध्यान रखना एसा बहुत बहुत बार हुआ है मेरे बंदों के साथ में वो आके बताते हैं भाई आप साही बोलते हो यार वीडियो like ठोक देता तो मैं जीत जात है तो वो गल्टी मत करना like ठोक देना बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो उसका अपने मन दिल से like ठोक देना ठीक है और comment कर देना एकाद अच्छी सी ठीक है IPL जबर्दस्त चल रहा है जो कुछ था भाई हो देखो बता तो चुका हूं लेकिन हाँ एक चीज ध्यान रख डिस्क्रिप्शन और comment box में अब इसके अलावा भाईयो टेलीग्राम चैनल आप जोइन तो कर लेना लेकिन हाँ ध्यान रखना कि मेरा सिर्फ एकी टेलीग्राम चैनल है जिसके link वीडियो के description और comment box में भाई से जोइन करना ठीक है इसके अलावा आपका भाई प्राइम में मेरे मेंबर्शिप के फार्दे बता देता हूं आपको पानी भी यह लाइम आने के टाइम पे जेसी का आप पहता है आपका भाई Prim group में ग्रेलिक्स टीम्स बेजता जाता यह तो अगर आपको मेरी ग्रेलिक्त डीम्स चाहिए तो नहिटा दीता हो भाईयोग कि जिंदगी में कभी भी आपको प्राइइं जोईन करना है कि कि अच्छ него EMP कोटेक्क clear ड denim Q & Q 3 A p यहाँ भी आप contact करोगे आपको prime की detail मिल जाएगी 3,999 रुपे का package है मेरा परहाँ ध्यान रखना fraud लोगों से साउधान रहे ना बहुत लोग मेरे नाम से fraud करते हैं इसलिए अपना whatsapp नंबर बता देता हूँ और real telegram channel आपको मालूम है वीडियो के description और comment box में link के उसकी तो महाँ से join कर लेना है ठीक है भाईयो बचा क्या है whatsapp पे आप आओगे तो whatsapp पे आपको telegram की भी link मिल जाएगी whatsapp channel की भी link मिल जाएगी package का पता चल जाएगा ठीक है बागी whatsapp पे नहीं आना है तो direct bell icon को press करो grand league अगर कोई जितवा सकता है तो वह आपका भाई है ध्यान डगना इस चीद का यकिन नहीं है CS के वाज गुजरात के वीडियो देखो एक एक prediction सुनो एक एक prediction सुनो जो आपके भाई ने बुला था वही हुआ था आप मेरी सारी IPL के वीडियो देख लो जिस टीम का आपके भाई ने बुला है वोई टीम में जितती है और बुला था पेले बेटिंग करने वाली टीम जिते ही लेकिन ये भी बुला था कि मुंबाई के जितने के ज़्याजा चांस है ठीक है पर जिसीड टोस हुआ था पेले मुंबाई ने टोस गलत डिसिजन लिया था मैंने हिदराबाद के फेवर में टीम बनाई थी और बोल दिया था चैनल में कि भाई लाइब में भूल दिया था कि यार भाईयो मुंबाई ने गलत डिसिजन ले लिया बोलिंग का बेटिंग लेती ना M.I. तो कल M.I. भी जीत जाती है और याब देखो 20 बोल में 24 रन बना के जा रहा हर्दिक पांडिया उससे अच्छा ब्रेविस को पोचा देता यार वो 20 बोल में 40 रन बना देता जीत जाते तुम दो इतने पास आके हर गई ठीक है वो तो छोड़ो यार भाईयो वो तो कल की बात है बाकी टेलिग्राम चैनल जोइन कर लेना और 6 बज़े लाइब मिलूँगा भाईयो पढ़े में शाम को 6 बज़े लाइब आता हूँ लाइब सेशन जोइन करो भाईयो उसमें जो भी निव अपडेट्स होती हूँ बताता हूँ ग्रेंड लिक की टीम्स बताता हूँ टोस होने के बाद मैं फाइनल स्मोल लिक और दो ग्रेंड लिक की टीम्स देता हूँ लाइब सेशन में तो लाइब सेशन जोइन करना मत भुला करो 6 बज़े शाम को ठीके अभी पूरी वीडियो देख ली शाम को 6 बज़े लाइब में आ जाओ बस इत्ता काम कर लो 2 करोड रुपे 1.5 करोड रुपे आराम से जीतों गया ठीके भाईयो तो सब कुछ मैं बता चुका हूँ टीमें आपको समझा चुका हूँ और बाकी फाइनल टीम आपको टेलिकराम पे मिले जाएगी और 6 बज़े लाइब में आ जाना ठीके भाईयो बाकी अब मिलेंगे सीधे लाइब सेशन में तब तक के लिए धन्यवाद भाईयो आपका दिन शुबो डेर सारी अजाब की फिनिंग सो